हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे, जहाँ भी होंगे। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं एक बहुत ही ज़बरदस्त लेक्चर को। यहाँ पर हम लोग जो विजन की मैगजीन है वो ब्रेक हो गई थी क्योंकि सारी क्लासेस बंद हो गई थी यूट्यूब पर, सिर्फ ऐप पर क्लासेस हो रही थी क्योंकि आप लोग जानते हैं कि अभी पुरानी वीडियोस भी आपको नहीं दिख रही होंगी। लगभग में साढ़े चार सौ से भी ज़्यादा वीडियो हैं वो अभी हमारे चैनल पर डिलीट की गई हैं। तो टेक्निकल इशू की वजह से वो सारी डिलीट की गई थी, इसी वजह से क्लासेस नहीं आ पा रही थी। ओके, तो हम लोग विजन का जो टेस्ट पेपर है वो अब रीस्टार्ट कर दिए हैं। इसी तरह से करंट अफेयर को भी अब रीस्टार्ट हो गया। अब ये रेगुलर करंट अफेयर भी आएगा, विजन की जो टेस्ट सीरीज सॉल्व करा रहे थे वो भी रेगुलर आएगी और फॉरम ias भी अब स्टार्ट कर देंगे। ओके, तो देखिए ये हम लोग मई का करंट अफेयर देख रहे थे। ये विजन की मैगजीन है, उसका मई का करंट अफेयर है 2024 मैगजीन जो है, इसमें इकोनॉमिक्स वाला सेक्शन आज हम लोग कवर करेंगे। इससे पहले हम शायद पॉलिटी आईआर को कवर कर चुके हैं, वो प्रीवियस क्लासेस आप लोग जाकर के देख सकते हैं। प्लेलिस्ट को जाकर के विजिट करिए, वहां पर आपको मिल जाएगा। ओके, हम लोग इकोनॉमिक्स से दो पार्ट में कवर करेंगे, पार्ट ए आज मिला होगा और पार्ट बी आपको कल मिलेगा। ओके, तो ये 3 बजे आप लोगों को मिल जाएगा करेगा, थ्री पी एम पर एक क्लास आपको मिल जाया करेगी। अभी रिकॉर्डेड मिलेगी कुछ दिनों तक, फिर आप बाद में लाइव क्लास होने लगेगी। UPSC टेस्ट बॉट हमारे एक नया चैनल है, इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ पर आपको बहुत सारी चीज़ें मिला करेंगी, यहाँ पर बहुत सारे टेस्ट पेपर हम लोग सॉल्व किया करेंगे। ओके, तो इन फ्यूचर टेस्ट पेपर है वो club ias से तो डिलीट हो सकते हैं, लेकिन टेस्ट बॉट पे आपको च-, उम, पड़े हुए मिल जाएंगे। तो देखिए हम लोग टेस्ट सीरीज सॉल्व कर रहे हैं, ये नोट कर लीजिए। टेस्ट सीरीज जो है वो हम दो कोचिंगों की अभी स्टार्ट की है क्योंकि अभी वही स्टार्ट हुई है। ओके, तो आपको एक तो vision ias देखने को मिलेगा और दूसरा आपको vision ias के साथ में यहाँ पर फॉरम ias भी हम लोग स्टार्ट कर देंगे। ओके, फॉरम ias, तो फॉरम ias भी टेस्ट सीरीज से आपको सॉल्व कराई जाएगी। फिर उसके बाद में ड्रस्टी आएगी या फिर जो भी, अ, कोचिंग की आएगी वो स्टार्ट की जाएगी। ओके, तो ड्रस्टी की आएगी तो वो इस चैनल पे नहीं सॉ-, सॉल्व कराई जाएगी, वो UPSC टेस्ट बॉट चैनल पे ही सॉल्व कराई जाएगी। और करंट अफेयर जो चल रहा है आपका, करंट अफेयर जो चल रहा है आप लोगों का, ये जो विजन का हम लोग कवर कर रहे हैं, तो वो आपका रेगुलर अब चलता रहेगा। और भी क्लासेस, अदर क्लासेस भी अब यहाँ पर कुछ अदर क्लासेस है वो भी आपको अब मिलती रहेंगी यूट्यूब पर भी। और हमारा जो पेड ग्रुप चल रहा है, मतलब पेड बैच चल रहा है, जिसमें आप लोगों का फुल सिलेबस कवर कराया जा रहा है जीएस का, प्री और मेंस का, तो वहां पर तो आप लोगों की सुबह शाम क्लासेस चलती है, तो वो लोग तो आप लोग देखते ही होंगे। अभी हम लोग चलते हैं अपने लेक्चर के ऊपर, और अगर ये पीडीएफ आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं तो टेलीग्राम पर आपको मिल जाएगी। कमेंट बॉक्स को चेक करिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करिए, वहां पर आपको फ्री टेलीग्राम ग्रुप का एक मैसेज मिलेगा।
अ, उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आप लोग टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेंगे। अभी हम लोग चलते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। तो देखिए यहाँ पर विजन की जो मई वाली मैगजीन है इसको हम लोग कवर कर रहे हैं और ये इकॉनमी वाला सेक्शन देखने को मिलेगा। तो इसमें देखिए पहली न्यूज़ है भारत एवं वैश्विक मूल्य श्रृंखला। भारत एवं वैश्विक मूल्य श्रृंखला, तो ये न्यूज़ में क्यों आई थी? न्यूज़ में इसलिए आई थी क्योंकि एक अब आवश्यकता महसूस की गई कि भारत को भी जीबीएस में शामिल होना चाहिए। जीबीएस क्या वाला है? तो जीबीएस जिसकी फुल फॉर्म होती है ग्लोबल वैल्यू चेन। क्या होती है? Global value chain. Okay, global value chain है। आखिर ग्लोबल वैल्यू चेन क्या होती है, पहले हम ये समझने का प्रयास करते हैं। देखिए कीवर्ड अगर आपको पता हो तो सब कुछ आपके लिए क्या है, हलवा के समान है। देखिए जो ग्लोबल वैल्यू चेन क्या वाला है, तो एक पूरी प्रक्रिया को संदर्भित करता है, यानी कि एक पूरी प्रक्रिया को संदर्भित करता है। वो कौन सी प्रक्रिया है? जैसे कोई भी वस्तु है, जैसे कोई भी वस्तु हो सकती है, उसका उत्पादन किया जाता है, तो उसके उत्पादन से लेकर के उसके परिवहन, साथ में जो भी स्टोरेज किया जाता है, फिर उसके बाद बिक्री विक्री और फिर बिक्री के बाद मरम्मत उरम्मत, इस पूरी प्रक्रिया को शामिल किया जाता है। जैसे देखिए किसी वस्तु के निर्माण, निर्माण में देखिए जैसे रॉ मटेरियल भी यूज होता है, तो रॉ मटेरियल के उत्पादन, साथ में उसका या फिर कहीं पर खनन किया जाना है तो उस प्रक्रिया को भी शामिल किया जाएगा, उस, उसको ला करके कहीं परिसंस्कृत किया जाना है तो उस, उस प्रक्रिया को भी शामिल किया जाएगा। उसके बाद में किसी उत्पाद के उत्पादन और उत्पाद के उत्पादन के बाद में असेंबलिंग भी करनी होती है। जैसे ये मोबाइल बना होगा तो इसकी डिस्प्ले कहीं बनी होगी, इसका प्रोसेसर कहीं बना होगा, इसका कैमरा कहीं बना होगा, फिर बाद में असेंबलिंग हुई होगी, फिर उसके बाद में इसको अच्छे से एकदम सजाया गया होगा दुल्हन की तरह एकदम, तो पैकेजिंग की गई होगी। फिर उसके बाद में परिवहन, परिवहन में क्या हुआ होगा, इसको एक जगह से दूसरी जगह ले जाया गया होगा और फिर उसके बाद में रख रखाव, वितरण, इन सभी को शामिल किया जाता है। और वितरण के बाद भी जैसे सेल भी तो करना होगा, दुकानदारों तक पहुँच गया, फिर बिक्री भी इसकी होगी। बिक्री के बाद देखिए मरम्मत यानी कि रिपेयरिंग भी इस, इसमें शामिल की जाती है। ग्लोबल वैल्यू चेन है, इसमें रिपेयरिंग को भी शामिल किया जाता है और साथ में जो वारंटी है, जो वारंटी होती है उस पीरियड को भी शामिल किया जाता है। यानी कि इसमें रॉ मटेरियल के उत्पादन से लेकर के बिक्री के बाद जो मरम्मत वाला कार्य होता है, वारंटी वाला कार्य होता है, उस पूरी प्रक्रिया को जो संदर्भित करता है। ये जो पूरी प्रक्रिया है ये एक देश में नहीं होती है, कई देशों में होती है। इसी वजह से इसको क्या बोलते हैं, ग्लोबल ग्लोबल वैल्यू चेन इसीलिए बोलते हैं कि इस प्रक्रिया में बहुत सारे देश शामिल होते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए जो ये मोबाइल है, इस मोबाइल का जो उत्पादन हुआ होगा, हो सकता है किसी देश ने, किसी देश ने इसके स्पेयर पार्ट बनाए हो और दूसरा देश ले जा, ले जा करके उस, उसको असेंबल। जैसे हमारा फोन है, इसके पार्ट हैं, कोई ताइवान में इसका पार्ट बना होगा, कोई पार्ट है वो चाइना में बना होगा, कोई जापान में बना होगा, फिर ले जा करके किसी देश में जैसे सऊदी अरेबिया में ले जाया गया, फिर वहाँ से ये इंपोर्ट हुआ होगा भारत में, फिर भारत में आकर के इसकी असेंबलिंग कर दी गई होगी या फिर अलग-अलग देशों से इसके स्पेयर पार्ट आए होंगे, फिर उसके बाद इसकी असेंबलिंग कर दी गई होगी। असेंबलिंग करने के बाद में फिर इसको बेच दिया गया होगा। यानी कि ग्लोबल वैल्यू चेन में बहुत महत्वपूर्ण की पॉइंट है, आप लोग इसको ध्यान रखिएगा। क्या इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इसमें कम से कम यानी कि मिनिमम इस प्रक्रिया में, इस चैन में, इस ग्लोबल वैल्यू चेन के अंदर कम से कम दो देश शामिल होना आवश्यक है। दो से ज्यादा हो तो, तो कोई समस्या नहीं, ज्यादा हो तो कोई समस्या नहीं, दो से कम नहीं होने चाहिए। ओके, तो ये चीज आप लोगों को ध्यान रखना है। यानी कि जैसे कि कोई देश है वो रॉ मटेरियल है उसका उत्पादन कर रहा हो, फिर उसके बाद में रॉ मटेरियल के बाद में अगर आगे के जो स्पेयर पार्ट है वो कोई उत्पादन कर रहा हो, स्पेयर पार्ट का निर्माण कर रहा हो तो दूसरा देश, तीसरा देश क्या है उसकी असेंबलिंग का कार्य कर रहा हो, चौथा देश है वहाँ पर हो सकता है कि अ, जो वेयर हाउस है उस वेयर हाउस को मतलब अलग-अलग जगह से वो वस्तुओं को ला करके स्टोर कर रहा हो, जिसको हम लोग वेयर हाउस के नाम से जानते हैं। फिर उसके बाद में फिर बिक्री उक्री का कार्य, वितरण का कार्य, वारंटी का कार्य, बहुत सारी चीजें इसमें शामिल की जाती है। अब देखिए कोई देश है वो इस ग्लोबल वैल्यू चेन में दो रूपों में शामिल हो सकता है, या तो वो बैकवर्ड लिंकेज के माध्यम से जुड़ा हुआ होगा या फिर वो फॉरवर्ड लिंकेज के माध्यम से जुड़ा हुआ होगा। ये बैकवर्ड लिंकेज और फॉरवर्ड लिंकेज क्या होता है, इस चीज को हम समझने का प्रयास करते हैं। और भारत को इस जो ये वैल्यू चेन है इसमें जुड़ने की आवश्यकता आखिर क्यों है, वो भी हम समझने का प्रयास करेंगे। तो देखिए बैकवर्ड लिंकेज क्या होता है। बैकवर्ड लिंकेज में जैसे घरेलू स्तर पर उत्पादन के लिए, घरेलू स्तर पर उत्पादन के लिए जो इनपुट होते हैं उनका आयात किया जाता है। यानी कि घरेलू स्तर पर उत्पादन के लिए जैसे कि हम क्या है, जैसे ये हमारा बटुआ है, इस बटुआ के निर्माण के लिए, उत्पादन के लिए हमने इस इसमें जो उपयोग होने वाला, इसमें बहुत सारी चीजें उपयोग हुई होंगी, इसका जो कपड़ा है, इसका जो लेदर है, अलग-अलग चीजें इसकी यूज हुई होंगी, इसका जो कलर है वो हमने हो सकता है दूसरे देशों से मंगाया होगा। फिर उसके बाद में जो बटुआ है ये उच्च गुणवत्ता का बटुआ है, इसका निर्माण भारत के अंदर कर लिया होगा। तब हम क्या बोलेंगे, backward linkage. Okay, backward linkage देखने को मिलेगा। जैसे भारत है वो उच्च गुणवत्ता का जो उच्च गुणवत्ता के सूती वस्त्र बनाने के लिए उच्च गुणवत्ता के जो रेशा होता है उसका आयात करता है यूरोपियन देशों से। ओके, तो हम उसे क्या बोलते हैं, बैकवर्ड लिंकेज बोलते हैं। इसी तरह से फॉरवर्ड लिंकेज होता है। फॉरवर्ड लिंकेज में क्या होता है, जो इनपुट्स होता है, आखिर इनपुट्स क्या वाला है ये भी समझ लीजिए। इनपुट्स क्या होते हैं, जैसे ये मोबाइल है, इस मोबाइल के निर्माण के लिए हमें इसकी डिस्प्ले की ज़रूरत है, तो जो डिस्प्ले क्या हो गया, एक तरह का इनपुट्स हो गया। हमें कैमरे की आवश्यकता है, तो कैमरा क्या हो गया, इनपुट्स हो गया। हमें इसकी बॉडी की प्लास्टिक की आवश्यकता है, तो प्लास्टिक की जो बॉडी है वो क्या हो गई, इनपुट्स हो गई। यानी कि इसमें उपयोग होने वाले जो पार्ट हैं वो क्या कहलाएँगे, इनपुट्स कहलाएँगे। यानी कि इसमें उपयोग होने वाली कोई भी चीज़ है, अगर हम वो हम किसी देश से मंगाते हैं तो उसे क्या बोल देते हैं, इनपुट आयात बोल देते हैं। समझ गए आप लोग। इसी तरह से कोई देश है वो फॉरवर्ड लिंकेज के माध्यम से भी जुड़ा हो सकता है। फॉरवर्ड लिंकेज के माध्यम, इसमें क्या होता है, इनपुट्स का निर्यात किया जाता है। जैसे कि कोई देश है वो ब्रेड बनाना चाहता है, तो ब्रेड बनाने के लिए हम लोग उसको क्या दे दें, गेहूँ दे दें। हम डायरेक्ट उसको क्या दे दें, हम चावल दे दें कि कोई पोहा बनाना चाहता है या फिर उच्च गुणवत्ता के चावल बनाना चाहता है, फिर हमने उसको चावल क्या दे दिया, डायरेक्ट दे दिया। वो कोई है वहाँ पर कार बनाना चाहता है, तो हम क्या दे दिए उसको इस्पात, लोह अयस्क उसको डायरेक्ट प्रोवाइड करा दिए। तो ये क्या कह-, कहलाएगा कि फॉरवर्ड लिंकेज कहलाएगा। और भारत क्या है, वो फॉरवर्ड लिंकेज के माध्यम से ही जो ग्लोबल वैल्यू चेन में भारत की जो हिस्सेदारी है वो फॉरवर्ड लिंकेज में ही ज्यादा देखने को मिलेगी। और यही समस्या का कारण है, क्योंकि इसमें क्या होता है, हम डायरेक्ट किसी के लिए, डायरेक्ट किसी के लिए सो-, सोचिए हम, अ, गेहूँ उपलब्ध करा दिए, गेहूँ की जगह अगर हम गेहूँ को हम पीस करके आटा बनाते, फिर आटे से हम लोग क्या बनाते, ब्रेड बनाते, फिर ब्रेड को पैकेजिंग करके फिर हम बेचते, तो हमको ज़्यादा प्रॉफिट होता, या फिर गेहूँ के बेचने से हमको ज़्यादा प्रॉफिट हुआ। और दूसरा घाटा इससे ये होता है कि अगर हमारे यहाँ इस गेहूँ को पहले आटा बनाया जाता, फिर आटे से ब्रेड बनाया जाता, तो इसमें लोग लगते, तो लोगों को रोजगार भी मिलता, लोगों का रोजगार भी छिना, और साथ में हमारा जो पैसा है जो हमको ज्यादा मिलना चाहिए था वो भी ज्यादा नहीं मिला। तो दो समस्याएँ इससे उत्पन्न होती हैं। तो हमें क्या करना होगा, इस फॉरवर्ड लिंकेज की जगह हमें बैकवर्ड लिंकेज से ज्यादा भारत को जोड़ने की आवश्यकता है। हम लोग अभी समझने का प्रयास करेंगे। देखिए, जो आखिर भारत को क्यों जोड़ना चाहिए, इस ग्लोबल वैल्यू चेन से क्यों जोड़ना चाहिए, इसका महत्व क्या है, इंपॉर्टेंस क्या है इसका, तो इसका बहुत महत्वपूर्ण रोल है। ये मेंस में आप लोगों से अगर पूछा जाएगा तो आप लोग बहुत अच्छा आंसर लिख सकते हैं, ध्यान से सुनिएगा आप लोग। तो देखिए, एक तो अगर भारत है ग्लोबल वैल्यू चेन से जोड़ेगा तो भारत की उत्पादकता में वृद्धि होगी, जाहिर सी बात है उत्पादकता में वृद्धि होगी, उत्पादन हमारा बढ़ेगा, साथ में गुणवत्ता में भी सुधार होगा। गुणवत्ता में कैसे सुधार होगा, जैसे देखिए हम किसी चीज का उत्पादन करते हैं तो हो सकता है हमारे पास में उतने अच्छे इनपुट्स ना हो। जैसे भारत है वो मोबाइल का निर्माण करना चाहता है, उसने मोबाइल का निर्माण किया और उसने बहुत धांसू फोन का निर्माण किया, लेकिन उसमें एक कमी है। हो सकता है कि वो सारी चीजें बहुत बेहतर बनाता है, जैसे स्क्रीन बहुत बेहतर बना लेता है, बॉडी बहुत बेहतर बना लेता है, सारे कैमरा वैमरा बहुत बेहतर है, लेकिन उसका प्रोसेसर क्या है, बेहतर नहीं है।
सारी चीजें उसने उच्च गुणवत्ता की दी, लेकिन प्रोसेसर क्या हुआ, प्रोसेसर उसका बेकार है अभी, क्योंकि उसमें R and D research and development करना है। तो क्या होगा कि पूरा मोबाइल क्या हो जाएगा, कबाड़ा हो जाएगा, मोबाइल क्या हो जाएगा, बेकार हो जाएगा, क्योंकि प्रोसेसर सही नहीं। आप कितनी भी अच्छी चीज दे दो, प्रोसेसर अच्छा नहीं है तो क्या हो जाएगा, ये बेकार हो जाएगा। या फिर प्रोसेसर और सारी चीजें अच्छी है, हमारी जो डिस्प्ले, अभी हमारी जो डिस्प्ले है उसमें इतना आर एन डी नहीं हो पाया कि हमारी डिस्प्ले इतनी बेहतर नहीं है। लोग देख रहे हैं यार कुछ कलर ही इसमें नहीं दिख रहा है, कह रहा है बेकार है फोन यार। भले ही हम कितना भी अच्छा फोन बना के देने की कोशिश करें, लेकिन अगर हम सारे जो स्पेयर पार्ट जो हम लोग बेहतर बना लेते हैं, हम उन्हीं का उपयोग कर रहे हैं, लेकिन हम जो प्रोसेसर है वो अभी हम उतना हमारा आर एन डी नहीं हुआ है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट नहीं हुआ, तो हम क्या करें, ऐसे देशों से हम उस प्रोसेसर को मंगा करके इस मोबाइल में डाल दें तो इसकी गुणवत्ता क्या हो जाएगी, बहुत बढ़ जाएगी, इसकी डिमांड क्या हो जाएगी, बहुत बढ़ जाएगी। जैसे हम डिस्प्ले अच्छी नहीं बना पा रहे हैं और सारी चीजें हम बना ले रहे हैं, तो हम डिस्प्ले दूसरे देश से मंगा करके हम डिस्प्ले इसमें लगा देंगे तो ये इसकी गुणवत्ता क्या हो जाएगी, क्वालिटी क्या हो जाएगी, इंप्रूव हो जाएगी। तो और साथ में जब हम दूसरे देशों से हम प्रोडक्ट मंगाएँगे तो उनकी टेक्नोलॉजी को हम समझने का प्रयास करेंगे, तो वैसी ही टेक्नोलॉजी हम विकसित भी करने लगेंगे, विकास भी करने लगेंगे उनका, तो गुणवत्ता में भी सुधार होगा। गुणवत्ता में सुधार होगा तो दूसरे देशों में हमारे उत्पादों की मांग बढ़ेगी, जिससे हमारा निर्यात बढ़ेगा, निर्यात बढ़ेगा तो हमारा प्रॉफिट होगा, मुद्रा है, विदेशी मुद्रा है वो भारत के अंदर आएगी। इसी तरह से गरीबी स्तर में कमी आएगी, क्योंकि गरीबी स्तर में इसलिए कमी आएगी क्योंकि रोजगार के अवसर उत्पन्न होंगे तो लोगों के पास रोकड़ा आएगा, पैसा आएगा, तो गरीबी स्तर में कमी आएगी। वर्ल्ड बैंक के अनुसार, ये आप लोग मेंस में कोड कर सकते हैं इस चीज के लिए। तो देखिए वर्ल्ड बैंक के अनुसार अगर जो जो ग्लोबल वैल्यू चेन है, अगर इसमें एक प्रतिशत की वृद्धि अगर होती है, जैसे भारत का योगदान अगर एक प्रतिशत इसमें बढ़ता है, तो भारत की जो आय है, प्रति व्यक्ति आय है, उसमें एक प्रतिशत से भी ज्यादा की वृद्धि देखने को मिलेगी। इसी तरह से अगर हम ग्लोबल वैल्यू चेन में अगर दस प्रतिशत की हिस्सेदारी बढ़ाते हैं तो आय में भी क्या होगी, दस प्रतिशत से भी ज्यादा की क्या होगी, एक तरह से हमारी वृद्धि देखने को मिलेगी। तो ये तो क्या है, हमारी प्रति व्यक्ति आय, हमारी नेशनल इनकम में वृद्धि करने में सहायक होगा और जो हमारे लक्ष्य भी हैं। साथ में देखिए यहाँ पर जो रोजगार के अवसर में भी वृद्धि होगी और यहाँ पर ग्लोबल वैल्यू चेन है, इसमें महिलाओं की भूमिका ज्यादा होती है। तो महिलाओं की भूमिका ज्यादा होती है तो महिला सशक्तिकरण के लक्ष्य को भी हम प्राप्त कर सकते हैं, महिला स्व-, स्वायत्तता भी बढ़ेगी, तो उन पर होने वाले अत्याचार में भी कहीं ना कहीं कमी आएगी। ओके, इसी तरह से भारत की अगर हम स्थिति की बात करें कि जो ग्लोबल वैल्यू चेन है इसमें भारत की स्थिति क्या है, तभी आप लोग निष्कर्ष निकाल पाएंगे और उसमें कैसे सुधार किया जा सकता है, तो नीति निर्माण कर पाएंगे। तो देखिए यहाँ पर भारत की क्या है, इस ग्लोबल वैल्यू चेन में एक सीमित भागीदारी देखने को मिलेगी। दो हज़ार बाईस में सकल व्यापार में सिर्फ चालीस प्रतिशत ही हिस्सेदारी इसकी देखने को मिलेगी, जो अन्य देशों की तुलना में बहुत कम देखने को मिलेगी। इसी तरह से नेटवर्क से जुड़े जो उत्पाद हैं।
नेटवर्क से जुड़े जो उत्पाद है उनका निर्यात हम लोग क्या करते हैं, निर्यात बहुत कम करते हैं। नेटवर्क से जैसे ग्लोबल वैल्यू चेन में किसकी ज़्यादा मांग है, किसकी ज़्यादा मांग है, जैसे कि मोबाइल की बहुत ज़्यादा मांग है, इलेक्ट्रॉनिक सामान की, कंप्यूटर, लैपटॉप, इनकी बहुत ज़्यादा मांग है, लेकिन हम इनका निर्यात क्या करते हैं, बहुत कम करते हैं। तो इस वजह से हमारे ज़्यादा उत्पाद की अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हमारी ज़्यादा मांग ही नहीं है, तो इस वजह से समस्या का कारण है। साथ में देखिए जो मैंने बताया था फॉरवर्ड लिंकेज का वर्चस्व देखने को मिलेगा, जिसको हमें कम करने की आवश्यकता है। इसी तरह से चुनौतियों की बात करें तो बज-, हमें एक मजबूत व्यापार अवसंरचना की भी आवश्यकता होगी और व्यापार एवं जो प्रशुल्क नीति है इस, इसमें भी हमें बदलाव करना पड़ेगा। दो हज़ार चौदह में, 2014 में जहां 13% जो, अ, अ, प्रशुल्क लगता था, जैसे हम जो वस्तुएं हैं, जो हमारी वस्तुएं जिनका हम निर्यात करते थे, अ, निर्यात करते थे, उन पर 13% प्रशुल्क लगता था, लेकिन ये प्रशुल्क अब और बढ़ गया है, 18% के करीब में पहुंच गया है। उत्पादों की जो गुणवत्ता है वो उस पर भी हमको ध्यान देना होगा, साथ में जो पूंजी कमी है वो भी हमें, पूंजी कमी को भी पूरा करना होगा और साथ में जो जानकारी का अभाव है उस जानकारी के अभाव को दूर करना होगा और घरेलू चुनौतियां हैं उनको भी हमें दूर करना होगा। तो ये सारे क्या है हमारे पास में चैलेंजेस हैं, हेडल हैं ये सारे हमारे पास में। अच्छा, जो ग्लोबल वैल्यू चेन है, ये ग्लोबल वैल्यू चेन है वो, उसके संबंध में कौन-कौन से अभी तक कदम उठाए गए हैं, तो ये भी आप लोग मेंस में कोड कर सकते हैं। जैसे देखिए विदेशी व्यापार नीति 2023, इसमें देखिए व्यापार को आसान करने के लिए और स्वचालित करने के लिए इसको स्टार्ट किया गया था। 2020 में उत्पादन से स-, संबद्ध प्रोत्साहन, जिसको पीएलआई के नाम से जानते हैं, ये इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण के क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए इसका विकास किया गया था। इसी तरह से मेक इन इंडिया जो पहल है वो भी इसी में देखने को मिलेगी। तो ग्लोबल वैल्यू चेन में अगर भारत जुड़ता है तो इस, इसमें क्या है, बहुत ज़्यादा प्रॉफिट होगा, लेकिन वहीं बहुत सारे चैलेंजेस है तो उनको हमें सबसे पहले दूर करना होगा। आरबीआई की अगर हम बात करें तो आर यहाँ पर देखिए अभी रिसेंटली ये न्यूज़ आया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इस बार के एग्जाम के लिए आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। देखिए आरबीआई द्वारा अभी जो सरप्लस है उसको ट्रांसफर किया गया है गवर्नमेंट के लिए, यानी कि गवर्नमेंट के लिए क्या दिया है, एकदम पैसा दिया, भर भर के बोरों में भर भर के पैसा दिया है आरबीआई ने। आरबीआई ने क्यों पैसा दिया है, जो ये अंतरण है या फिर ट्रांसफर करी है ये मनी, ये क्यों की है? देखिए एक अधिनियम है आरबीआई अधिनियम 1934, सभी लोग जानते होंगे कि आरबीआई अधिनियम 1934 है। इसमें एक प्रावधान किया गया है कि आरबीआई को टैक्स पे नहीं करना पड़ेगा। सभी निगम हैं, सभी लोग हैं, वो क्या करते हैं, टैक्स पे करते हैं।
लेकिन जो आरबीआई है इसको छूट दी गई है। कौन सी धारा? तो धारा 48, इसी अधिनियम के अंदर एक धारा 48 है, एक सेक्शन 48 देखने को मिलेगा जिसमें बोला गया है इसे टैक्स से छूट है, यानी कि इसको टैक्स पे नहीं करना पड़ेगा, टैक्स नहीं पे करना पड़ेगा। तो इसी में एक अगली धारा और दे रखी है, जो धारा 49 है, ये कहता है कि देखिए भाई आपको टैक्स नहीं पे करना है, इसकी जगह पर जब आपके पास में सरप्लस हो जाए, सरप्लस क्या है? अतिरिक्त पैसा, अतिरिक्त पैसा, जैसे आपकी कमाई है 100 रुपया और आपकी ओवरऑल जो खर्च है वो 90 रुपया, 10 रुपया क्या है बच गया, 10 रुपया क्या है सारे खर्चे करने के बाद में बी-, बीवी को 9 लाख का हार दिलाने के बाद में, सारे दवा दारू खर्च करने के बाद में आपका 10 रुपया बच गया। जो 10 रुपया बच गया तो 10 रुपया क्या कहलाएगा? सरप्लस कहलाएगा, अधिशेष कहलाएगा। ओके, तो जो गवर्नमेंट है, <clears throat> जो गवर्नमेंट है तो उसको ट्रांसफर करना पड़ेगा। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? अधिशेष अंतरण के नाम से जानते हैं। आखिर ये न्यूज में क्यों है? तो देखिए 2024 में अभी आरबीआई है, 2024 में आरबीआई है वो 2.11 लाख करोड़, यानी कि लगभग में 2 लाख करोड़ रुपए से भी ज्यादा रुपया गवर्नमेंट को ट्रांसफर करेगी आरबीआई। मतलब इतनी ज्यादा मात्रा में, जो पिछले वर्षों की तुलना में अभी तक का ये सबसे बड़ा अमाउंट है जो गवर्नमेंट के लिए ट्रांसफर किया जा रहा है। 2022 में, 2022 में सिर्फ छियासी ह-, छियासी हजार करोड़ रुपए है ट्रांसफर किया गया था, लेकिन यहाँ पर 2 लाख करोड़ रुपए से भी ज्यादा, मतलब आप समझ सकते हैं आखिर ही इतना ज्यादा पैसा कहाँ से आ गया आरबीआई के पास में। तो आरबीआई ने अभी क्या है बहुत बड़ी मात्रा में विदेशी मुद्रा को होल्ड किया था, जिससे उसको प्रॉफिट हो गया था, मालामाल हो गई थी आरबीआई। देखिए सरप्लस क्या है, खर्च से ज्यादा आय अगर हो जाए तो हम उसे क्या बोलते हैं? सरप्लस बोलते हैं, जो मैं अभी आपको बता दिया। आरबीआई है, जो आरबीआई है जितना ब्याज से कमाती है, ब्याज से कमाती है, तो उसका सिर्फ एक बटे सातवां हिस्सा ही उसका सिर्फ खर्च हो पाता है। अपने कर्मचारियों को उसको देना पड़ता है, जो बिजली उजली का रेंट उंट आता है उसमें देना पड़ता है, अन्य कार्यों में कुछ उसको निधियाँ रखनी होती हैं उसमें खर्च करना पड़ता है, कुछ कुछ अन्य चीजों में जैसे, अ, जैसे मार्केट स्टेबलाइजेशन स्कीम के अंतर्गत जो ब्याज देती है वो खुद से देती है, गवर्नमेंट को वो पैसा नहीं ट्रांसफर करती है, तो कुछ उसको ब्याज भी देना पड़ता है अगर वो इस प्रकार की स्कीम लेकर के आती है। तो सारे खर्चे करने के बावजूद भी आप देख सकते हैं कि शेष पैसा बच जाता है। इस शेष पैसे को क्या गवर्नमेंट को देना पड़ता है। देखिए इसी अंतरण को लेकर के कई सारी समितियों का गठन किया गया। तो आप लोगों से पूछा जा सकता है कि न-, निम्न में से कौन-कौन सी समितियां, अ, अ, आरबीआई के द्वारा जो अधिशेष है उसके अंतरण से संबंधित हैं, इस तरह से आपसे पूछा जा सकता है। तो आपको ध्यान रखना है बी सुब्रमण्यम समिति, ये 1997 में इसकी स्थापना की गई थी। इसी तरह से उषा थोराट समिति जो है 2004 में, इसी तरह से वाई एच मालेगम समिति काफी इंपॉर्टेंट है।
आप लोग ध्यान रखना है। वाई एस मालेगम समिति 2013 में, बिमल जलान समिति 2018 में। बिमल जलान समिति की अभी रिसेंटली जो इसमें सिफारिशें की गई थी, उसकी वजह से भी क्या है, इस बार अधिशेष है वो ज़्यादा बचा है। क्यों ज़्यादा बचा है वो अभी आपको समझ में आ जाए, क्योंकि देखिए आरबीआई है, उसका जो लाभ होता है उस लाभ में से आय होती है, या फिर आप लाभ बोल सकते हैं, कुछ भी बोल सकते हैं। जैसे आय है उसी में से एक हिस्सा है वो निकाल करके उसे कुछ एक तरह से निधि होती है, फंड होता है, उसमें रखना होता है। कौन-कौन से फंड होता है? एक तो होता है देखिए आरबीआई जो फंड मैनेज करती है, रखती है अपने पास में, जिसको बोलते हैं आकस्मिक निधि बोलते हैं। आकस्मिक निधि इमरजेंसी के समय कुछ ऐसी विपरीत परिस्थितियाँ उत्पन्न हो जाती हैं या फिर कुछ प्रतिकूल स्थितियाँ उत्पन्न होती हैं, उन प्रतिकूल स्थितियों में एक तरह से जो अतिरिक्त पैसा है वो कहाँ से आएगा आरबीआई के पास, तो वो इसी फंड में रखती है, उसका उपयोग करती है। इसी तरह से परिसंपत्ति विकास निधि, जिसको एडीएफ के नाम से जानते हैं, देखिए आकस्मिक निधि है, तो देखिए अप्रत्याशित स्थितियों से निपटने के लिए आरबीआई अपने पास पैसा रखती है। और बिमल जलान समिति ने बोला था कि देखिए बिमल जलान समिति ने बोला था कि देखिए जो बैलेंस शीट है आरबीआई की, जो बैलेंस शीट है उस बैलेंस शीट का ये लगभग में साढ़े छः प्रतिशत से साढ़े पाँच प्रतिशत के बीच में रहना चाहिए। ओके, तो जिस पहले ज्यादा होता था अब कम हो गया, तो पहले इस निधि में ज्यादा पैसा रखा जाता था, पैसा कम रखना है तो पैसा क्या है अतिरिक्त और ज्यादा बच गया। वैसे तो आय भी ज्यादा हुई आरबीआई की और साथ में अन्य कारणों की वजह से भी पैसा ज्यादा हो गया, जिस वजह से अधिशेष का ज्यादा अंतरण इस बार किया गया। इसी तरह से देखिए एक परिसंपत्ति विकास निधि है। देखिए जो परिसंपत्ति विकास निधि है ये इसका उपयोग जैसे आरबीआई है वो सब्सिडी देने के लिए, संस्थाओं में निवेश करने के लिए इसका उपयोग करती है। जैसे संस्थाएँ, कुछ संस्थाएँ जैसे कि अगर आरबीआई है, सरकार है, या फिर सरकार आरबीआई या फिर जो बैंकें होती हैं, ये मिलकर के कुछ संस्थाओं का गठन करती हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए मुद्रा बैंक की स्थापना की गई थी। तो इसमें क्या होता है कि आरबीआई क्या करती है, अपना एक कंट्रीब्यूशन करती है, थोड़ा सा कंट्रीब्यूशन उसका रहता है, थोड़ा सा कंट्रीब्यूशन गवर्नमेंट का रहता है, और हो सकता है कि इसमें बैंकों को शामिल किया जाएगा तो बैंकों का कुछ कंट्रीब्यूशन हो सकता है, राज्य सरकारों को शामिल किया जाएगा तो राज्य सरकारों का कुछ कंट्रीब्यूशन हो सकता है। तो इस तरह से विभिन्न संस्थाओं का गठन समय-समय पर किया जाता है, तो उ, उसके लिए भी यहाँ से ही पैसा निकाल करके निवेश करती है। साथ में अगर कोई पूंजी व्यय करना है तो वो भी यहाँ से ही करती है। तो इस वजह से वो दो प्रकार की निधि है वो अपने पास में रखती है। ओके, तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान रख लेना है। अब हम लोग आगे चलते हैं, ये चीज़ देखते हैं। जैसे देखिए इधर दिया रखा है कि आरबीआई ने ए, कुछ दशक में, इस ग्राफ को आप लोग मोटा-मोटा याद रख सकते हैं और फिर आप लोग बता भी सकते हैं कि किस किस समय कितना कितना पैसा वो हस्तांतरण किया गया है, भुगतान किया गया केंद्र सरकार के लिए। तो आप लोग देख सकते हैं कि पहले तो देखिए कम था, 2019 में एकाएक क्या हो गया था, इधर पैसा काफी बढ़ गया था। फिर आप लोग इधर देख सकते हैं कि पैसा कम हो गया था, क्योंकि देखिए इधर क्या है, कोविड की वजह से फिर से कोविड आया था, तो कोविड की वजह से फिर से यहाँ पर पैसे में कमी आ गई थी, क्योंकि जो वित्तीय संस्थान थे वो इतने प्रॉफिट में नहीं चल रहे थे और जो लिक्विडिटी थी वो भी कहीं ना कहीं कम हो गई थी। तो कई कारणों की वजह से यहाँ पर जो अधिशेष था वो कम हो गया था। फिर देखिए 2024 में जा करके फिर से एकाएक क्या हो गया, यहाँ पर जो धनराशि है वो काफी बढ़ गई थी। ये लगभग में आप लोग देख सकते हैं दो दशमलव एक एक समझ सकते हैं, पॉइंट में छोड़ दीजिएगा, मोटा मोटी याद रखिएगा दो लाख करोड़ रुपए। ओके, दो लाख करोड़ रुपए। यहाँ पर आप लोग ये देख सकते हैं कि आरबीआई की आय कहाँ से होती है, आरबीआई का व्यय कौन-कौन सा होता है, वो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। तो आय हम लोग इकोनॉमिक्स में आपको कई बार पढ़ा चुके हैं, तो यहाँ पर पढ़ाने की आवश्यकता नहीं है। और देखिए व्यय जैसे देखिए जो आकस्मिक निधि, विभिन्न प्रकार की निधि जो आरबीआई रखती है वो अभी हम आपको बताए, उसमें पैसा रखना पड़ता है। नोट वोट की छपाई करती है तो नोट की छपाई में क्या लगता है, पैसा लगता है। इसी तरह से एजेंसी का शुल्क है, जैसे जो डीलर वूलर और बैंकों का जो है तो वो भी उसको शुल्क पे करना पड़ता है। कर्मचारियों के ऊपर खर्च वर्च करना है तो वो भी इसको करना पड़ता है। ओके, और देखिए जो इसकी आय होती है ना वो ब्याज से बहुत ज्यादा आय होती है। जैसे आप लोग जानते होंगे, मैं एक आपको पढ़ाया था liquidity adjustment facility. Liquidity adjustment facility के अंतर्गत आरबीआई क्या करती है, जिनके पास में अतिरिक्त पैसा होता है, जिन बैंकों के पास में, उनसे पैसा ले लेती है और जिनको पैसे की आवश्यकता होती है उनको पैसा दे देती है रिपो रेट पर। तो रिवर्स रिपो रेट और रिपो रेट जो होता है इनमें एक अंतर पाया जाता है और उसी अंतर से उसको क्या हो जाता है, लाभ हो जाता है, क्योंकि वो सस्ते दर पर बैंक से ऋण लेती है और उससे थोड़ी ज्यादा दर पर दूसरे बैंकों को ऋण दे देती है। तो बीच में जो अंतर होता है ब्याज का, उसके पास से कुछ नहीं गया, एक से उसने पैसा लिया और दूसरे को ऐसे पकड़ा दिया, बस इतना ही किया और बीच में वो क्या कमा ली, प्रॉफिट कमा ली बिचौलिया की तरह। तो उसको क्या हो जाता है, बहुत ज्यादा प्रॉफिट हो जाता है। इसके अलावा भी वो जैसे प्रतिभूतियों को होल्ड करती है तो उस पर भी उसको ब्याज मिल जाता है, ऋण और अग्रिम पर भी यहाँ पर ब्याज अर्जित हो जाता है। और विदेशी स्रोत होते हैं तो जैसे विदेशी मुद्रा परिसंपत्तियां हैं वो होल्ड करके रखती है तो उनसे भी उसको क्या हो जाता है, एक तरह से लाभ हो जाता है। तो लाभ के बहुत सारे स्रोत होते हैं आरबीआई के, और इसी तरह से व्यय के भी, व्यय भी कई जगह पर आरबीआई करती है। ओके, इसी तरह से हम लोग देखते हैं भारत का लॉजिस्टिक क्षेत्र देख लेते हैं। लॉजिस्टिक क्या होता है? लॉजिस्टिक क्षेत्र के अंतर्गत आप लोग जानते हैं, जैसे देखिए कोई उत्पाद है, जैसे मोबाइल है, इस मोबाइल का उत्पादन किया गया तो उत्पादन करने के लिए बहुत जगह से रॉ मटेरियल को लाया गया होगा, फिर उत्पादन के बाद इसे वेयर हाउस तक पहुंचाया गया होगा, वेयर हाउस से फिर हो सकता है इसे मार्केट तक पहुंचाया गया होगा, या हो सकता है इंटरनेशनल पोर्ट तक पहुंचाया गया होगा। इंटरनेशनल पोर्ट पर फिर शिपिंग उपिंग हुआ होगा, ओके, फिर शिपिंग के बाद दूसरे देश में गया होगा, दूसरे देश के बाद में फिर वो दुकानों तक पहुँचा होगा, दुकानों के बाद में क्या हुआ, लोगों तक वो मोबाइल पहुँच गया होगा। यानी कि जो ये प्रक्रिया है, प्रक्रिया है जिसमें परिवहन और साथ में परिवहन के साथ में जो स्टोरेज स्टोरेज होता है, इन सभी पूरी तंत्र को, इस पूरे तंत्र को शामिल किया जाता है। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, लॉजिस्टिक तंत्र बोलते हैं, लॉजिस्टिक तंत्र बोलते हैं। समझ गए आप लोग? देखिए अगर हम लोग बात करें कि भारत के अंदर ये न्यूज़ में क्यों है, तो भारत के अंदर लॉजिस्टिक लागत है वो अन्य देशों की तुलना में क्या है, ज़्यादा है। जो जैसे विकसित देश हैं और जो अन्य देश हैं उनकी तुलना में लॉजिस्टिक लागत आज भी भारत में ज़्यादा देखने को मिलेगी। अनुमान के अनुसार लगभग में 10% के करीब में है, लेकिन 2021-22 में ये जो लागत थी ये जीडीपी की तुलना में 7.8 से लेकर के लगभग में 9% के बीच में ये लागत थी। लेकिन वर्तमान में ये लागत है लगभग में 10% के आसपास अनुमानित है कि इतनी लॉजिस्टिक लागत आती है। ओके, देखिए 2016 में जो आर्म्स स्ट्रांग एसोसिएशन, जिसको ए एंड ए के नाम से जानते हैं, इसने बताया था कि भारत की 2016 में जो लॉजिस्टिक लागत है वो 13% है, और 13% ये बहुत ज़्यादा होती है। अगर लॉजिस्टिक लागत अगर ज़्यादा होगी तो जिससे उत्पाद क्या हो जाएँगे, महँगे हो जाएँगे। अगर उत्पाद महँगे हो जाएँगे, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर वैसे ही हमारी जो उत्पादों की गुणवत्ता है वो ऑलरेडी कम है दूसरे देशों की तुलना में, क्योंकि उनकी टेक्नोलॉजी बहुत हाई है, तो उनसे प्रतिस्पर्धा करना है और साथ में हमारी लॉजिस्टिक लागत भी उनसे क्या है ज़्यादा, तो और उनका प्राइस भी बढ़ गया, प्राइस भी बढ़ गया और हमारी उनकी उनकी तरह गुणवत्ता भी नहीं है, या फिर दोनों की गुणवत्ता बराबर है लेकिन हमारा प्राइस क्या हो गया, ज़्यादा हो गया। तो दोनों एक जैसी चीज़ें हैं, तो कौन सी चीज़ कोई खरीदना पसंद करेगा? ऐसी चीज़ को खरीदना पसंद करेगा, ऐसी चीज़ को खरीदना पसंद करेगा जो सस्ता होगा, क्योंकि दोनों तो एक जैसी ही वस्तुएँ हैं। तो हमारी जो वस्तुएँ हैं वो कम प्रतिस्पर्धी हो जाएँगी, प्रतिस्पर्धा कम हो जाएगी, तो हमारा निर्यात कम हो जाएगा, निर्यात कम होगा तो इससे हमारे देश के ऊपर नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। और जो ये समीक्षा है, भारत का लॉजिस्टिक क्षेत्र है, तो ये जो समीक्षा है लॉजिस्टिक लागत की, तो ये जो विश्व बैंक है, विश्व बैंक है वो ये करती है। ओके, और यही क्वेश्चन अभी विजन का मैं टेस्ट पेपर सॉल्व करा रहा था, विजन का टेस्ट पेपर थ्री बी, उसमें ये क्वेश्चन आया था, फिर मैं आपको बताया था कि वो मैं यहाँ पर आप लोगों को एक्सप्लेन करूँगा। ओके, देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें गणना की, इसकी गणना कौन करता है, ये लागत की, तो नेशनल काउंसिल ऑफ जो अप्लाइड इकोनॉमिक रिसर्च है ये करती है। और ये जिम्मेदारी किसने सौंपी है, तो उद्योग संवर्धन आंतरिक व्यापार विभाग है, तो उसने यह काम सौंपा है। ओके, इसके लिए, इस संस्था के लिए एक कार्य सौंपा है। अब देखिए एक यहाँ पर एक यहाँ पर इंडेक्स भी जारी किया जाता है। इंडेक्स कौन सा जारी किया जाता है? लॉजिस्टिक प्रदर्शन सूचकांक रिपोर्ट। ये विश्व के कई सारे देश हैं, 139 देश हैं, उन देशों की तुलना की जाती है एक तरह से, फिर उनको रैंकिंग प्रदान की जाती है, विश्व बैंक के द्वारा प्रदान की जाती है। तो देखिए, जिसको हम लोग लॉजिस्टिक प्रदर्शन सूचकांक रिपोर्ट के नाम से जानते हैं, 2023 में अभी ये जारी की गई थी। इसे जारी किसने किया? विश्व बैंक ने। ये पूछा भी गया था, वहां पर ऑप्शन दिया रखा था। रैंक जो है भारत की वो 38वीं देखने को मिलेगी 2023 में, और 2018 में भारत की जो रैंकिंग थी वो कितनी थी? 44वीं रैंक थी। यानी कि रैंक में क्या हुआ है, थोड़ा सा सुधार हुआ है, लेकिन अभी भी ये जो रैंक है वो बहुत कम देखने को मिलेगी। अभी हमें इस रैंक को और ज़्यादा बढ़ाना है। ओके, इसको हमें अभी इसमें टारगेट भी रखा गया है 2030 तक हमें इसे 2030 तक इसे हमें कम करना है। ओके, ये लक्ष्य है, टारगेटेड ईयर है। तो जो टारगेटेड ईयर होते हैं, जो लक्ष्य होते हैं, उनको आपको ध्यान रखना होता है। तो टारगेटेड ईयर आपको ध्यान रखना है। देखिए, जो आपको जो ये सूचकांक जारी किया जाता है, इसमें कौन-कौन से पैरामीटर हैं, तो इसमें छह पैरामीटर देखने को मिलेगा। एक सीमा शुल्क, दूसरा अवसंरचना, तीसरा शिपमेंट की सुगमता कितनी है वहां पर, साथ में लॉजिस्टिक सेवाओं की गुणवत्ता कैसी है, ट्रैकिंग और ट्रेसिंग भी इसमें आता है, समयबद्धता भी इसमें आती है। ओके, तो ये सारी चीजें इसमें शामिल की जाती हैं और इन्हीं के आधार पर किसी देश की जो इंडेक्स है वो जारी किया जाता है, रैंकिंग है वो जारी की जाती है। देखिए, इसी तरह से देखिए भारत भारत माल ढुलाई की अगर हम बात करें तो इसमें देखिए सड़क में सड़क जो है उसमें माल ढुलाई में उसकी हिस्सेदारी 66% देखने को मिलेगी। अब क्या है, पहले जो रेल था उसकी मोनोपोली थी एक तरह से माल ढुलाई में, लेकिन अब सड़क सड़कों की मोनोपोली क्या हो गई है, ज्यादा हो गई है, क्योंकि सड़क की तुलना में रेल का विकास क्या हुआ है, आजादी के बाद रेल का विकास कम हुआ है। जितना सड़कों का विकास हुआ है, जितना सड़क तंत्र है वो जुड़े हुए हैं हर गांव से, हर शहर से, एक राज्य से दूसरे राज्य से, उसकी तुलना में जो अभी भी रेलवे है उनका एक तो चौड़ी चौड़ीकरण नहीं हो पाया है, विद्युतीकरण नहीं हो पाया, साथ में जो ये रेल है वो सभी गांव से नहीं जुड़े हुए हैं, सिर्फ शहर से ही जुड़े हुए देखने को मिलेंगे। वो भी सारी ट्रेनें वो मुख्य मुख्य शहर पर ही रुकती हैं, और जो ट्रेनें अगर रुकती भी हैं तो वहां पर वेयर हाउस नहीं है, वहां पर ये व्यवस्था नहीं है कि मालगाड़ी से सामान कैसे उतारा जाए, तो वहां पर बहुत सारी अव्यवस्थाएं देखने को मिली। इसी वजह से लगातार जो ये माल ढुलाई है उसमें हिस्सेदारी रेलवे के कम होती चली गई, वर्तमान में 31% रह गई है। शिपिंग की बात करें तो वहां पर 3%, वायु मार्ग की बात करें तो वहां पर 1% हिस्सेदारी देखने को मिलेगी। इसी तरह से अगर हम राष्ट्रीय लॉजिस्टिक नीति 2023 की बात करें, ये आप लोग मेंस में बता सकते हैं तो आपको मार्क्स अच्छे मिलेंगे। सिर्फ ये बताना है, ये ऊपर का कुछ नहीं बताना है, ऐसे मैंने लिख दिया है। इसी तरह से राजस्व राष्ट्रीय लॉजिस्टिक नीति 2022 की बात करें, देखिए रा, राष्ट्रीय लॉजिस्टिक नीति है।
इसे सॉफ्ट इंफ्रास्ट्रक्चर और लॉजिस्टिक क्षेत्र का विकास करने के लिए इसको लॉन्च किया गया था, जिससे हम लॉजिस्टिक लागत को कम कर सके और सेवाओं, सेवाओं की गुणवत्ता को बेहतर किया जा सके। इसमें डिजिटलीकरण और मानव संसाधन विकास और कौशल को भी इसमें शामिल किया गया है। देखिए, इसमें लक्ष्य रखा गया है कि जो लॉजिस्टिक लागत है उसको हमें कम करना है और जीडीपी की तुलना में 8 से 9% के करीब में ले आना है। और साथ में देखिए जो हमारे प्रदर्शन सूचकांक है उसमें सुधार करना है। प्रदर्शन सूचकांक में सुधार करके 2030 तक मैंने जो आपको बताया था, ये क्या है, हमारा टारगेटेड ईयर है, लक्ष्य ईयर है, ये आपको ध्यान रखना है। ओके, तो टारगेटेड ईयर है कि हमें 2030 तक हमें पच्चीस जो हमारी जो रैंक है वो 25 के अंदर रहे। ओके, तो टॉप 25 में हमें शामिल होना है, ये हमारा क्या है, लक्ष्य है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वर्तमान में क्या है, 38 है, तो हमें कम करके इसे क्या करना है, 25 के अंदर लाना है, यानी कि टॉप 25 में आना है। तो 15 पर भी हम हो सकते हैं, 10 पर भी हो सकते हैं, कितने पर भी होते, हो सकते हैं। ओके, तो कोशिश करना है जितनी कम से कम की जा सके उतना ज़्यादा बेहतर है। इसी तरह से पीएम गति शक्ति राष्ट्रीय मास्टर प्लान 2022 में लॉन्च किया गया। पीएम गति शक्ति के अंतर्गत कनेक्टिविटी को बेहतर किया जाए, लॉजिस्टिक सेवा है जिससे क्या होगी, उसकी लागत में कमी आएगी। कुछ कदम है जो उठाए गए हैं, जैसे देखिए यूनिफाइड लॉजिस्टिक इंटरफेस प्लेटफॉर्म है, इसके अंतर्गत ये जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसमें यूलिप के नाम से आप लोग इसको जानते होंगे। इसमें क्या किया गया है कि 34 डिजिटल सिस्टम जो हैं, ये पोर्टल हैं, उन, उन सभी को क्या कर दिया गया है, एक तरह से एक दूसरे से जोड़ दिया गया है। यानी कि 34 ऐसी सेवाएँ जो आपको अलग-अलग ज-, अलग-अलग पोर्टल पे जाकर के आपको अलग-अलग विभाग से, अलग-अलग मंत्रालय से जाकर के आपको लेनी पड़ती थी, इसके लिए क्या हुआ, प्रदान कर दिया है, एक सिंगल विंडो प्रदान कर दिया है एक तरह से। ओके, मतलब एक ही आप पोर्टल पर जाएँगे, उसी पोर्टल पे जाकर के इन सभी प्रकार की सेवाओं को आप ले सकते हैं। अलग-अलग वेबसाइट पे जाकर के, अलग-अलग पोर्टल पे जाकर के वो सेवाएँ लेने की अभी आपको आवश्यकता नहीं है। बस एक ही पोर्टल पे जाइए, उसी पोर्टल पर आपको जो भी सुविधा आपको लेनी है, जो भी सर्विस लेनी है, उसी पर जाकर के आप ले लीजिए। ऐसे आपको सोचिए 34 आपको वेबसाइट याद रखनी पड़ती, अब क्या एक ही वेबसाइट पे जाइए, वहाँ पर ही आपको सारी चीज़ें मिल जाएँगी। चीज़ों को आसान किया गया है, तो आप समझ सकते हैं कि अगर चीज़ें इत-, आसान होंगी तो जो हमारा समय है तो वो समय कम होगा। जैसे लोड इन लोड का जो समय होता है पोर्ट पर, वो हमारा क्या होगा, एक तरह से कम होगा। एग्जिम की बात करें, देखिए एग्जिम है, इसका उद्देश्य है कनेक्टिविटी अवसंरचना को बेहतर करना, प्रक्रिया संबंधी जो हमारी कमियाँ हैं उनको दूर करना, दक्ष और साथ में भरोसेमंद हमारा लॉजिस्टिक नेटवर्क है उसका विकास करना, वो एग्जिम का उद्देश्य है। तो एग्जिम भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को ध्यान रख लेना है।
और ये मेंस के लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ये ध्यान रखना है, पीटी के लिए आपको एकदम रटन नहीं बैठना है इसको, तो मेंस के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इन पॉइंट्स को आप लोग दे सक-, दे सकते हैं। लॉजिस्टिक नेटवर्क अवसंरचना का दर्जा जो पीटी के लिए महत्वपूर्ण है वो तो हम आपको बता दिए, इंडेक्स इंडेक्स आप लोग थोड़ा सा देख लीजिए, भारत की स्थिति क्या है उसको देख लीजिए, बस वो क्या है आपके लिए मोर देन इनफ है। सुगमता को क्या है बढ़ाना है, तो सुगमता को बढ़ाने के लिए राज्यों को हमें शामिल करना होगा, प्रत्येक राज्य में हमें कनेक्टिविटी को बेहतर करना होगा, मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क हैं वो स्थापित किए जाएंगे। अभी यहाँ पर 35 पार्क की स्थापना की जाएगी और इसके लिए 602 बिलियन डॉलर, मतलब आप समझ सकते हैं 602 बिलियन डॉलर का निवेश है, इतना किया जाना है। भारतमाला परियोजना भी स्टार्ट की गई, इसके अंतर्गत लगभग में 65,000 किलोमीटर नेशनल हाईवे हैं उनका निर्माण किया जाना है। समर्पित माल ढुलाई गलियारे हैं, जो कॉरिडोर हैं वो भी विकसित किए जाएंगे। और इसी में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप इसे मेंस में यूज कर सकते हैं तो आपको मार्क्स काफ़ी अच्छे मिलेंगे कि इसमें देखिए राष्ट्रीय रेल योजना है, इस राष्ट्रीय रेल योजना का उद्देश्य है कि 2030 तक हम माल ढुल-, जो रेल के माध्यम से जो माल ढुलाई होता है वो रेलवे की हिस्सेदारी माल ढुलाई में बढ़ाना। जैसे देखिए दो हज़ार, अ, उन्नीस में जो माल ढुलाई है उसमें हिस्सेदारी 27% के करीब में देखने को मिलेगी, इस, इसको क्या है बढ़ा देना है, 45% तक कम से कम बढ़ा देना है। ओके, और सागरमाला और अंतर्देशीय जलमार्ग हैं, ये भी स्टार्ट किया गया है। सागरमाला अंतर्देशीय जलमार्ग यानी कि जो हमारे इंटरनेशनल पोर्ट है उनको हम इनलैंड वाटरवे से अगर जोड़ देंगे तो अगर हम इनलैंड वाटरवे पर अगर फोकस करेंगे तो हम इससे कई सारी चीज़ें, क्योंकि देखिए जो जल मार्ग होता है, जल मार्ग होता है उसमें कॉस्ट बहुत कम आती है। क्या आती है उसमें? एक तरह से ईंधन की खपत क्या होती है, बहुत कम होती है। ईंधन की खपत कम होगी तो इससे कई सारे ए, ए, हम, हमको प्रॉफिट होगा। ईंधन अगर कम खपत होगी यानी कि लागत कम आएगी, लागत अगर कम आएगी तो हम सस्ते दामों पर हम क्या कर सकते हैं, ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं। दूसरा क्या है, इससे पर्यावरण पर अनुकूल प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि हाँ, अगर हम ईंधन की कम खपत करेंगे, जैसे हम अ, अगर हम ट्रकों के माध्यम से, सड़क के माध्यम से जो हम ढुलाई करेंगे तो उससे क्या होगा कि हम ज़्यादा मात्रा में ईंधन का खपत करेंगे तो पर्यावरण पर नकारात्मक प्रभाव बढ़ेगा, कार्बन डाइऑक्साइड का ज़्यादा उत्सर्जन होगा। और साथ में इससे एक और बड़ा इम्पैक्ट पड़ता है कि ईंधन का ज़्यादा खपत करने से हम ईंधन का क्या करते हैं, हम आयात करते हैं एक तरह से, ओके, दूसरे देशों से मंगाते हैं, तो हमें आयात ज़्यादा करना पड़ेगा। और अगर हम जलमार्ग का उपयोग करेंगे तो हम ईंधन का खपत कम करेंगे, तो हमारी क्या है, हमें क्रूड ऑयल है उसका आयात कम करना पड़ेगा, तो हमारी आयात निर्भरता भी क्या होगी, एक तरह से कम होगी। और दूसरा क्या है, अंतर्देशीय जलमार्ग अगर हम स्टार्ट करेंगे तो इससे जो सड़क एवं सड़क एवं जो रेल मार्ग हैं उसके ऊपर दबाव भी कम होगा। उसके ऊपर क्या है, जो दबाव है वो भी कम होगा। अगर दबाव कम होगा तो उसकी गुणवत्ता में क्या होगा, एक तरह से गुणवत्ता बेहतर होगी और साथ में जाम उम कम लगेगी, तो जाम कम लगेगी तो परिवहन में समय क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। साथ में देखिए जाम में लोग इतना सारा पेट्रोल फूंक देते हैं, डीजल फूंक देते हैं, तो वो भी हमारा बचेगा। तो फिर से हमारा क्या होगा, ईंधन की कम खपत होगी, तो फिर से हमारा आयात क्या होगा, कम होगा। तो इस तरह से आप लोग सोच करके अपने आंसर को बहुत ज़्यादा इंप्रूव कर सकते हैं, इन्हांस कर सकते हैं। हम आपको एक ओवरव्यू यहाँ पर दे दिए हैं। इसी तरह से देखिए यहाँ पर ये कहाँ चला गया, अच्छा ये इधर खिसक गया है, एक सेकंड रुकिएगा, मैं इधर इसको कर देता हूँ। देखिए आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर राज्यों का प्रदर्शन भी यहाँ पर अ, बताया गया है कि कौन, जैसे तटीय राज्यों में कौन से राज्य हैं जो बेहतर प्रदर्शन कर रहे हैं, तो अचीवर्स, फास्ट मूवर और जो एस्पायर्स जो हैं वो उसमें तो बताया गया है इस तरह से। तो आप लोग इनको एक बार स्क्रीनशॉट आप लोग ले सकते हैं, फिर आप लोग देख सकते हैं। पूर्वोत्तर राज्य में कौन-कौन से हैं वो भी आप लोग देख सकते हैं। इसी तरह से केंद्र शासित प्रदेशों में आप लोग देख सकते हैं कौन-कौन से हैं। तो इस तरह से आप लोग नोट डाउन कर सकते हैं। ओके, इनको एक बार देख लेना है, कभी-कभार इसमें ऑप्शन दिया जाता है तो ऑप्शन आपको मिलान करना हो सकता है, या फिर आप लो-, आप लोगों से पूछ सकता है कि फास्ट मूवर्स निम्न में से कौन-कौन से राज्य में फास्ट मूवर्स हैं, या फिर पूछे, पूछेगा कि ट-, तटीय राज्यों में फास्ट मूवर्स में पहले स्थान पर कौन है, अचीवर्स में पहले स्थान पर कौन है। इस तरह से आप लोगों से पूछ सकता है। बहुत ही सिंपल चीज़ है। ओके, और देखिए ये मैप दिया रखा है, देखिए कृषि निर्यात, अच्छा नीचे है कृषि निर्यात, तो कृषि निर्यात नीचे है, इसका मैप हमने ऊपर लगा दिया है, कोई बात नहीं। ये पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगी टेलीग्राम पर। ओके, टेलीग्राम का लिंक है वो कमेंट बॉक्स में चेक करिएगा तो वहां पर आपको मिल जाएगा, या फिर टेलीग्राम पर आप लोग club ias सर्च करेंगे, club ias सर्च करेंगे तो आपको हमारा चैनल मिल जाएगा। ओके, तो अपने चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। तो भारत की कृषि निर्यात नीति की अगर हम बात करें तो सुर्खियों में क्यों है, तो कृ-, कृषि निर्यात नीति दो, दो हजार तेईस चौबीस में क्रिया जो कृषि निर्यात है, ओके, एग्रीकल्चर जो हमारा एक्सपोर्ट है उसमें कमी दर्ज की गई है, गिरावट दर्ज की गई है, लगभग में आठ प्रतिशत की गिरावट दर्ज की गई। इसी तरह से जो हमारा आयात है उसमें भी गिरावट दर्ज की गई, यानी कि आयात और निर्यात दोनों जो हमारा एग्रीकल्चर है, अ, आयात निर्यात वो दोनों का दोनों कम हुआ है। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक मैप बनाया है, तो आप लोग इधर देख सकते हैं कि जैसे देखिए जो हमारा ये आयात है ये निर्यात है। ओके, कृषि व्यापार की बात कर रहे हैं, यहाँ पर एग्रीकल्चर से ही संबंधित डेटा दिया गया है, पूरा आप व्यापार का मत समझ लीजिएगा। यहाँ पर देखिए जो एग्रीकल्चर निर्यात है हमारा, ओके, वो देखिए उसमें भी कमी डाउनफॉल देखा गया है। इसी तरह से अगर हम आयात की बात करें तो उसमें भी क्या है, डाउनफॉल देखा गया है, उसमें दोनों में क्या है, डाउनफॉल यहाँ पर देखा गया है। तो इस तरह से आप लोग देख सकते हैं। इधर तो डाउनफॉल इसलिए देखा गया था क्योंकि इधर कोविड का समय था, तो हर चीज में आपको इधर डाउनफॉल देखने को, देखने को मिलेगा, चाहे वो बेरोजगारी हो, चाहे वो हाँ, हमारी नेशनल इनकम हो, कोई भी चीज़ आप लोग ले लीजिएगा, चाहे हमारा व्यापार घाटा हो, राजकोषीय घाटा हो, या फिर हमारी जीडीपी हो, इन्फ्लेशन रेट हो, कुछ भी आप लोग देखेंगे तो वो इस समय गिरा हुई दिखाई देगा। इसी तरह से अगर हम कृषि व्यापार की बात करें तो हम निर्यात हैं, सबसे ज़्यादा निर्यात किसका करते हैं? कृषि निर्यात में सबसे ज़्यादा निर्यात हम चावल का करते हैं। ओके, परसेंटेज याद नहीं रखना है, आपको क्रम याद रख लेना है कि फर्स्ट नंबर पे क्या है, चावल है। ओके, चावल में भी हम सबसे ज़्यादा किसका करते हैं, बासमती चावल का हम लोग करते हैं। इसी तरह से समुद्री उत्पाद है वो 15% हम लोग करते हैं, मसाले हैं वो 9%, भैंस का मांस फिर हम करते हैं चौथे नंबर पर, पाँचवें नंबर पर हम चीनी का करते हैं, फिर छठवें नंबर पर हम लोग फल एवं सब्जी का, सातवें नंबर पर तंबाकू, फिर उसके बाद में कॉफ़ी का करते हैं। ये आपको स्टार्टिंग के 3 से 4 आपको याद रख लेने हैं, उसके बाद आप लोग भूल जाइएगा। फिर उसके बाद में क्या है, एक तरह से आपको, अ, आइडिया ही लग जाएगा, क्योंकि 1-2 का आइडिया लग जाता है, फिर आगे का आइडिया लग जाएगा। इसी तरह से अगर हम आयात की बात करें कि हम कौन सी सबसे ज़्यादा चीज़ें मंगाते हैं, हम सबसे ज़्यादा चीज़ें हैं वनस्पति तेल मंगाते हैं, वनस्पति तेल हम लोग मंगाते हैं। ओके, तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान रखना है, वनस्पति तेल है वो सबसे ज़्यादा हम लोग मंगाते हैं। दाल, दालें फिर दूसरे नंबर पर मंगाते हैं। हम दालों का उत्पादन भी सबसे ज़्यादा करते हैं और दाल है वो सबसे ज़्यादा खाते भी हैं, उपभोग भी हम सबसे ज़्यादा दालों का करते हैं। इसी तरह से फल और सब्जियां हैं वो 8% और साथ में चीनी की बात करें तो हम 6% चीनी का हम लोग क्या करते हैं, एक तरह से, अ, आयात करते हैं। इसी तरह से मसाले, काजू, अल्कोहल और अल्कोहल का 4% और जो प्राकृतिक रबर है वो 2% हम लोग क्या करते हैं, आयात करते हैं, मतलब दूसरे देशों से अपने यहाँ मंगाते हैं। तो ये चीज़ आप लोग को ध्यान रखना है, स्टार्टिंग के कम से कम 4 आप लोग याद रख सकते हैं और निर्यात के भी 4 आप लोग याद रख सकते हैं और इस तरह से आप लोग ध्यान रख सकते हैं। इसी तरह से कृषि निर्यात नीति 2018 की अगर हम बात करें तो यही देखिए सेम मैप क्या है वो इधर दिया रखा है, इधर गोले में दिया रखा है, उधर मैंने क्या लिख दिया है, क्रम में लिख दिया, बस इतना ही अंतर है। आप लोग इसको देखना चाहेंगे तो इसको भी आप लोग देख सकते हैं। अगर हम बात करें कृषि निर्यात नीति की बात करें 2018 की, देखिए इसका उद्देश्य था कि एग्रीकल्चर निर्यात है उसको हमें बढ़ाना है, जिससे और साथ में इससे किसानों की आय में भी वृद्धि होगी। इसका लक्ष्य 2022 तक एक्सपोर्ट जो है वो हमारा एक्सपोर्ट जो है हमारा वो 60 बिलियन डॉलर कर देना, ओके। और इसी तरह से कि एक कृ-, कृषि व्यापार की बात कर रहे हैं, कृषि निर्यात की बात कर रहे हैं, ये ध्यान रखना है। कृषि निर्यात है वो 60 बिलियन डॉलर 2022 तक। इसी तरह से, अ, जो एक कृषि निर्यात नीति 2018 की हम लोग बात कर रहे हैं, ध्यान रखना है, ओके। इसी तरह से देखिए जो विदेशी व्यापार है वहां पर, अ, पहुंच को बढ़ाना, जैसे जो कृषक है उनकी विदेशी, अ, बाजार है, वि-, विदेशी मार्केट है, तो वहां तक उनकी पहुंच हो। साथ में उच्च मूल्य एवं मूल्य वर्धित कृषि उत्पाद हैं उनका हमें निर्यात करना है, ना कि डायरेक्ट हमें चावल और गेहूं का निर्यात कर देना है, बल्कि उससे उत्पादित जो उत्पाद हैं उनका हम निर्यात करें। साथ में देखिए नवीन और देशज और जैविक जो अ, कृषि होती है और पारंपरिक एवं गैर पारंपरिक उत्पाद हैं, उनको हमको एक तरह से बढ़ावा देना है, क्योंकि इनकी आज वर्तमान में क्या है, डिमांड ज़्यादा हो रही है। इसी तरह से क्लस्टर का हमें निर्माण करना है और ब्रांड इंडिया को आगे बढ़ाना है, जिससे हमारा उत्पाद है, जो हमारे उत्पाद हैं उनको एक नई पहचान मिल सके और उनकी फिर बाद में जाकर के एक ब्रांडिंग हो सके। अ, नई निर्यात नीति की आवश्यकता क्यों है? तो नई निर्यात नीति की हमें कई वजह से आवश्यकता है, क्योंकि देखिए निर्यात में क्या है, बहुत सारे अवरोध उत्पन्न है। तो, अ, टैरिफ बैरियर और नॉन टैरिफ बैरियर, कई प्रकार के बैरियर यहाँ पर लगे हुए हैं। जैसे देखिए अगर हम कुछ भी चीज़ हम लोग अपना लेकर के जाएं, उस पर बैरियर लगाया जाता है, वो एग्रीकल्चर है। जैसे देखिए अगर हम अपना अगर हम अपना गेहूं चावल लेकर के जाएंगे यूरोपीय देशों में, स्पेशली गेहूं चावल लेकर के जाएंगे, तो वो कहेंगे ना ना ना, हम इसको नहीं खाने वाले। तो हम कहेंगे भैया क्यों नहीं खा सकते? तो वो कहेंगे कि देखो भाई ये ऑर्गेनिक नहीं है, ये ऑर्गेनिक नहीं है, हम इसको नहीं खा सकते हैं, ऑर्गेनिक नहीं है, तो मना कर देंगे। फिर हमारे किसान रमुआ सोचेगा चलो ठीक है भैया, इसमें हमने फर्टिलाइजर का उपयोग किया था, ऑर्गेनिक नहीं है, तो चलो इस बार हम लोग ऑर्गेनिक तरीके से इसको उगाते हैं। अगली बार को क्या करेगा, ऑर्गेनिक तरीके से उगाएगा, फिर से वो चावल लेकर के जाएगा, कहेगा ये लो चावल ले लो, इस बार हम ऑर्गेनिक तरीके से उगाएं। फिर से यूरोपीय देश क्या कहेंगे, ना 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 रमुआ बेटा लौट के जाओ, हम तुम्हारा नहीं खरीदेंगे। बोले काहे नहीं खरीदोगे? बोले देखो भैया इसमें तुमने जो पानी उपयोग किया है ना, उसका अत्यधिक पानी का उपयोग किया है, ये फसल जो ऐसी है ये पर्यावरण हितैषी नहीं है, इस वजह से हम नहीं ले सकते। आप जो भरमार पानी का उपयोग करते हैं, उनको क्या मालूम भैया हमारे यहाँ वर्षा में इतना पानी आ जाता है कि धान की खेती तो ऐसी हो जाती है, लेकिन फिर भी वो नहीं खरीदेंगे। अगर हम कहेंगे कहेंगे देखो भैया अगली बार हम, रमुआ कहेगा चलो ठीक है, इस बार जो हम पानी जो सिंचाई की विधि है वो परिवर्तित कर देंगे, हम स्प्रिंकल सिंचाई करेंगे, टपकन विधि से सिंचाई करेंगे, अन्य चीज़ों से सिंचाई करेंगे, तो फिर वो लेकर के जाएगा कि इस बार देखो भैया हम ऑर्गेनिक भी लेकर के आए हैं, हमने पानी का अत्यधिक दोहन भी नहीं किया है, इसमें सिंचाई का भी हमने अच्छे से उपयोग किया है और गुणवत्ता भी क्या है, अच्छी है। फिर कहेगा नहीं ना, हम इसको नहीं खरीद सकते। बोले काहे नहीं खरीद सकते इस बार? रमुआ का मूड खराब हो जाएगा। बोले काहे नहीं खरीद सकते भाई? तो बताएंगे देखो भैया तुम तुमने इसमें क्या है, चाइल्ड लेबर का उपयोग किया है, अपनी जो महिलाएं हैं उनसे दिन रात काम करवाया है, यानी कि एक तरह से लोगों का शोषण किया गया है, चाइल्ड लेबर का उपयोग किया गया है। रमुआ कहेगा यार ये चाइल्ड लेबर कहाँ, हमारे यहाँ तो सभी लोग काम ही करते हैं, और कौन सा हमने मार मार के काम कराया, खुशी खुशी सब गए थे हमारे बच, बाली बच्चे सब काम करने के लिए। फिर से बेचारा रमुआ को मुंह लटका करके लौट के आना पड़ेगा। वो कहेगा कि यार इतने सारे रिस्ट्रिक्शन, बोले लेकिन हम ना बेचेंगे, हम खुद खा लेंगे। वो अगली बार क्या चावल उगाएगा, वो यूरोपियों से कहेगा कि हम तुमको ना देवा, हम खुद खावा। फिर सब लोग चा, चावल भात बनाएँगे और एकदम दबा करके खाएँगे और फिर दबा करके खाने के बाद सो जाएँगे और कहेंगे चावल बच रहा है तो रमुआ कहेगा चलो दो ठो बच्चे और पैदा कर लेते हैं, चावल खाली में बेकार हो जाता है हर साल इतना सारा। तो देखिए इसी तरह से वैश्विक कीमतें हैं, उनमें उतार चढ़ाव भी बहुत देखने को मिलेगा। अगर उतार चढ़ाव इतना ज़्यादा होता है तो जिससे हमारी जो निर्यात नीति है वो सस्टेन कैसे रहेगी। इसी तरह से भरोसेमंद आपूर्तिकर्ता हैं वो भारत के अंदर नहीं देखने को मिलेंगे, क्योंकि उनकी जो भारत की छवि है वो कभी निर्यात करेगा, कभी निर्यात नहीं करेगा, कभी रिस्ट्रिक्शंस लगा देगा, तो इससे बड़ा प्रभाव पड़ता है। इसी तरह से विश्व व्यापार संगठन जो है डब्ल्यूटीओ है, वो व्यापार पर प्रतिबंध लगाता रहता है, अ, अ, व्यापार पर प्रतिबंध लगाता रहता है। नहीं सॉरी, जो विश्व यहाँ पर ये न्यूज़ इसलिए आई आई थी, जैसे यूरोपीय कंट्री है वो तो प्रतिबंध लगाते रहते हैं। जैसे जो डब्ल्यूटीओ है उसने भारत का विरोध किया एक तरह से, क्योंकि भारत ने रिसेंटली क्या कर दिया था, चावल का चावल का चावल पर प्रतिबंध लगा दिया था, मतलब निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया था भारत ने। भारत ने जब प्रतिबंध लगा दिया था तो डब्ल्यूटीओ ने कहा तुम्हारी वजह से ही, तुमने भाई अपने चावल पर प्रतिबंध लगा दिया, इसी वजह से, तुम्हारी वजह से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर 25% चावल में, चावल के दाम में, चावल के मूल्य में क्या हो गई, वृद्धि हो गई। चावल के मूल्य में क्या वृद्धि हो गई, इसके लिए जिम्मेदार एकमात्र कौन है भैया, भारत ही है और कोई नहीं है। ओके, अब भाई ये बताइए कि भारत है, अब हमारे यहाँ क्या हुआ, एक तरह से उत्पादन थोड़ा सा कम हुआ था, हमारे यहाँ मूल्य बहुत तेजी से बढ़ने लगे थे, खाद्य वस्तुओं के मूल्य बहुत बढ़ने लगे थे, इन्फ्लेशन रेट को कंट्रोल करना था, तो इस वजह से हमें डिसीजन लेना पड़ा, जिससे दाल चावल सूजी अगर बहुत ज़्यादा महँगा हो जाता तो गरीब लोग लेकर के कैसे खा पाते, तो समस्या उत्पन्न हो जाती। इसी वजह से निर्यात पर प्रतिबंध लगाया गया जिससे इन्फ्लेशन को कंट्रोल किया जा सके। तो हम अपने लोगों का पहले पेट भरेंगे, पहले दूसरे का पेट भरेंगे, फिर अपना पेट भरेंगे जा करके। तो पहले तो अपना पेट भरेंगे, तो इस वजह से भैया हमने रिस्ट्रिक्शंस लगा दिए। तो अपने देश की आवश्यकताओं के लिए कुछ कदम उठाने पड़ते हैं। निर्यात है तो भारत के कुल कृषि निर्यात में चावल चीनी की हिस्सेदारी अकेले कितनी है? चा, चावल और चीनी की हिस्सेदारी अकेले लगभग में अड़तीस प्रतिशत के करीब में, मतलब सैंतीस दशमलव चार प्रतिशत, अड़तीस प्रतिशत के करीब में देखने को मिलेगी। मतलब चावल और चीनी दो ही उत्पाद की क्या है इतनी ज्यादा, यानी कि वैरायटी नहीं है, बहुत ज्यादा विविधता नहीं है उत्पादों के अंदर। और ये जो है जैसे चावल और चीनी है, इनके दाम भी इतने अच्छे नहीं होते, यानी कि उच्च मूल्य वाले उच्च मूल्य वाले उत्पाद हैं वो हम लोग कृषि उत्पाद हैं उनका निर्माण नहीं करते। जैसे एवोकाडो हम उत्पादन करें, चावल उगा रहे हैं सब, चीनी उगा रहे हैं, एवोकाडो कोई नहीं उगा रहा है। एवोकाडो क्या है, एक हजार रुपया किलो, अंतर्राष्ट्रीय बाजार में ढाई हजार रुपया किलो एवोकाडो बिकता है और हमारी लोकल मार्केट में सात सौ रुपया किलो, छह सौ रुपया किलो एवोकाडो बिकता है। तो सोचो अगर एवोकाडो अगर एक किसान उगाए एक एकड़ में ही उगा दे तो वो चावल कितना भी उगा लेगा, उसका कितना होगा पचास हजार, साठ हजार, ज़्यादा से ज़्यादा अस्सी हजार का हो जाएगा, इससे ज़्यादा का नहीं होगा। लेकिन एवोकाडो अगर वो उ- उगा लिया तो एक सीजन में ही पता चला उसका क्या हो गया, दस लाख रुपया आ गया। तो हमारे यहाँ क्या वो कहते हैं कि नई चीज, नई चीजों पर हम भरोसा नहीं करते। भारतीय कहते हैं कि भाई चावल उग रहा था, हमारे हम उगा रहे थे, हमारे बाप उगा रहे थे, हमारे बाप के बाप उगा रहे थे, बाप के बाप भी चावल उगा रहे थे, तो हमारा बच्चा आएगा वो भी क्या करेगा, चावल उगाएगा। तुम कहने वाले कौन होते हो? कोई एवाकाडो पैवाकाडो नहीं उगाने वाला है। जैसे ड्रैगन फ्रूट, ड्रैगन फ्रूट के आप मार्केट में अगर प्राइस देखेंगे, लोकल मार्केट में तो कम रहते हैं, अंतर्राष्ट्रीय बाजार में अगर उच्च गुणवत्ता का ड्रैगन फ्रूट है तो तेरह सौ से चौदह सौ रुपए ड्रैगन फ्रूट के मिल जाते हैं। और एक किलो की लागत है, ट्रांसपोर्ट लागत है वो दो सौ से ढाई सौ। और अगर आप अमेरिका उमेरिका भेजना चाहते हैं तो आप एक किलो की जो लागत है वो आप मान लीजिए चार सौ से पाँच सौ रुपये आ जाती है, क्योंकि उसमें हमें सेफली भेजने पड़ते हैं फ्रूट व्रूट। जैसे अनाज की कॉस्ट कम होती है भेजने की, लेकिन जो फ्रूट्स होते हैं उनकी भेजने की लागत ज़्यादा होती है क्योंकि वो स्पेस थोड़ा सा ज़्यादा ले लेते हैं। लेकिन उनकी कीमत भी क्या है, एक किलो की कीमत कितनी ज़्यादा है, तो आप समझ सकते हैं। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, ड्रैगन फ्रूट उगा सकते हैं। इस तरह से बहुत सारे विकल्प, जैसे पश्चिमी पश्चिमी यूपी राजस्थान, पश्चिमी यूपी राजस्थान, अ, राजस्थान वाला रीजन है, और शुष्क अर्ध शुष्क क्षेत्र जैसे कि मथुरा आगरा वाला ये रीजन है। इधर आप क्या कर सकते हैं, ड्रैगन फ्रूट उगा सकते हैं। लेकिन कोई ड्रैगन फ्रूट नहीं उगाता है, सब क्या है, ज- मक्का बाजरा सब उगाते हैं, जिसकी कीमत ज़्यादा नहीं मिलती है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, अपने स्वास्थ्य प्रति रूप में थोड़ा सा परिवर्तन करना पड़ेगा। हमें ऐसी फसलों का उत्पादन करना पड़ेगा जिनकी अंतर्राष्ट्रीय बाजार में मांग भी ज़्यादा है और साथ में जिनका मूल्य भी हमें अच्छा मिले। ओके, केवल चावल भात हम खाते हैं और दूसरे को भी कहते हैं तुम भी चावल भात खाओ और कुछ ना खाओ बेटा। एक किलो चावल। और इसी तरह से देखिए, अ, अ, प्रत्यक्ष निर्यात में क्या है, हम लोग अप्रत्य जैसे हम निर्यात करते हैं तो उस निर्यात के साथ में अप्रत्यक्ष निर्यात भी हो जाता है चीज़ों का। अप्रत्यक्ष निर्यात कैसे हो जाता है, जैसे जल का क्या हो जाता है, अप्रत्यक्ष निर्यात हो जाता है। जैसे एक किलो चावल उगाने में, एक किलो चावल के उत्पादन में लगभग तीन हजार से चार हजार लीटर जल है वो खत्म हो जाता है चार से पांच महीने के अंदर। इतना जल क्या हो जाता है, खत्म हो जाता है। तो आप समझ सकते हैं एक किलो चावल और दूसरी तरफ क्या है, तीन हजार साढ़े तीन हजार लीटर पानी रख दीजिए, तो आप समझ सकते हैं कि चावल की वैल्यू क्या होनी चाहिए। इतना ज़्यादा पानी हम लोग यूज करते हैं चावल के उत्पादन के लिए। जैसे चावल हो गया, गन्ना हो गया, ये इस प्रकार की कृषि है जिसमें जल की ज़्यादा आवश्यकता होती है। इस वजह से इन्हें ऐसी जगह पर उत्पा, उत्पादित किया जाना चाहिए जहाँ वर्षा जल ज़्यादा पाया जाता है।
तो हमें ऐसी जगह पर उत्पादन नहीं करना चाहिए जहाँ पर हम भूमिगत जल से सिंचाई करके चावल का उत्पादन करें। लेकिन आज क्या हो रहा है, आप देखिए यूपी हो चाहे राजस्थान हो या फिर आप कोई भी रीजन, बिहार वाला रीजन ले लीजिए, वहाँ पर चावल का उत्पादन किया जा रहा है और डीजल से सिंचाई करते हैं, या फिर जो ट्यूबवेल होते हैं बिजली से चलने वाले उनसे सिंचाई करते हैं, और ट्यूबवेल का भी कट कड़िया डाल करके सिंचाई करते हैं, तो पेट्रोल डीजल तो उनको देना नहीं पड़ रहा है, बिल भी क्या है फ्री हो गया एक तरह से, कड़िया डाल करके रात में चला लिए भर लिए। लेकिन भूमिगत जल है वो उसका तो दोहन हो रहा है, वो तो क्या है खत्म होता चला जा रहा है, तो एक समस्या का कारण है। तो ये चीज़ आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो इस तरह से आप लोग इसको नोट डाउन कर सकते हैं। आप लोगों को समझ में आया होगा इन सारे टॉपिक्स के बारे में। अब हम लोग चलते हैं, कल आप लोगों के लिए 3 बजे लेक्चर मिलेगा। हो सकता है कल लाइव भी लेक्चर हो सकता है और हो सकता है कल आप लोगों को रिकॉर्डेड लेक्चर भी मिल सकता है, लेकिन 3 बजे आप लोगों को लेक्चर मिलेगा, 3 पी एम पर लेक्चर आप लोगों को मिलेगा। ओके, तो चलिए आज के लेक्चर यहाँ पर ही फिनिश करते हैं। अगर आप लोगों को लेक्चर पसंद आया तो आप लोग लाइक करें, शेयर करें। जो भी Group आप हमारे ज्वाइन करना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में सभी के लिंक्स मिल जाएंगे। फ्री वाला Group जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, उसमें ये वाली पीडीएफ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। ओके, और पेड Group भी चलते हैं, बहुत ज़्यादा कॉस्ट नहीं रहती है, जिनकी 100 रुपये से लेकर के सिर्फ किसी किसी की उनचास रुपये से लेकर के 100 रुपये तक ऐसी फीस होती है, जिसमें पूरे साल तक आपको वहाँ पर Test series प्रोवाइड कराई जाती है। जिस कोचिंग के आप बाई करना चाहते हैं बाई कर सकते हैं। ओके, hindi मीडियम का, क्योंकि hindi मीडियम का कंटेंट है वो जल्दी नहीं मिलता है। तो चलिए इस लेक्चर को यहाँ पर ही फिनिश कर देते हैं, फिर हम लोग मिलते हैं कल को। और अब ये लेक्चर आपको रेगुलर मिला करेंगे, तो ऐसा नहीं सोचना है कि अब लेक्चर फिर से ब्रेक हो जाएंगे, नहीं ब्रेक होंगे, क्योंकि सारी चीज़ें हमने चेंज कर दी हैं यूट्यूब पर। तो अब जो कॉपीराइट का मसला था वो खत्म हो गया, क्योंकि हम जो Test series सॉल्व करा रहे हैं वो अब टाइप करा देते हैं, फिर उसके बाद सॉल्व कराते हैं, तो उसमें कोई लोचा नहीं है। और जो अगर लोचा आएगा तो वो UPSC test bot test bot पर लोचा आ ही नहीं सकता है, क्योंकि वो चैनल ही इतना छोटा है। चैनल जब बड़ा हो जाता है, क्योंकि अभी क्या हुआ था ड्रस्टी की वीडियो पर, ड्रस्टी के टेस्ट सॉल्व कराए थे, उस पर एक एक मिलियन से ज़्यादा व्यूज़ आ गया था, किसी पर 1.5 मिलियन, किसी पर 1 मिलियन व्यूज़ अचानक से बहुत ज़्यादा आ गए थे इस 4-5 महीने के अंदर। तो इसी वजह से वो वहाँ पर कंप्लेंट हो गई थी, तो कंप्लेंट की वजह से वहाँ पर रिमूव करना पड़ा था। तो <clears throat> बात बात किए थे तो वो हटा दिए थे, लेकिन कोई समस्या वाली बात नहीं है। तो वो तो अपना चैनल तो अब ठीक हो चुका है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अब आगे से वो जो वीडियो है उस तरह से नहीं पड़ेंगी। और इसी वजह से आप लोग नाम देखेंगे तो कोचिंग का नाम नहीं लिखा होगा, वहाँ पर एक शॉर्ट फॉर्म आया आएगी, जो हमने इस बार विजन का टेस्ट सॉल्व कराया था उसमें मैंने बता भी दिया था। तो जो भी आपको वीडियो देखनी है club ias में आप लोग प्ले लिस्ट में जाइएगा तो आपको सारी वीडियो मिलेंगी। आपको जो वीडियो वाला सेक्शन होता है मैं दिखा देता हूँ एक सेकेंड, वरना आप लोग कंफ्यूज रहेंगे।
ओके, अभी इंटरनेट कनेक्ट नहीं है तो हम बाद में दिखा देंगे। आप लोग प्लेलिस्ट, जैसे ये क्या है प्लेलिस्ट वाला सेक्शन है, जैसे club ias पर जाएंगे आप लोग या फिर UPSC टेस्ट बॉट पे जाएंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएंगे, या फिर आप लोग जो अपना club ias चैनल है, club ias चैनल है, इसमें जाने के बाद यहाँ पर प्लेलिस्ट का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर जाकर के सभी वीडियो खोजा करिएगा, क्योंकि अब ये जो लाइव या फिर जो वीडियो का ऑप्शन आता होगा वहाँ पर अब वीडियो सारी ना मिला करेंगे, कुछ मिसिंग रहेंगी, लेकिन प्लेलिस्ट में सारी वीडियो मिल जाएंगी, क्योंकि दोनों चैनलों पर पड़ी होंगी तो मैं प्लेलिस्ट में ऐड कर देता हूँ, तो आपको खोजने में कोई समस्या नहीं आने वाली है। ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। अगर कोई प्रॉब्लम हुआ करे तो आप लोग लाइव क्लास में पूछ सकते हैं, वहाँ पर आप लोग ये सारे क्वेश्चनों के जवाब दे दिए जाएंगे। चलिए इस लेक्चर को यहाँ पर ही फिनिश करते हैं।